तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास एक जीरो पीसीबी है और आज की वीडियो के अंदर हम इसी पीसीबी का यूज करके इस टाइप के जो हमारे गारंटी वाले led bulb आते हैं इसके लिए ड्राइवर सर्किट बनाएंगे। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से और पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए फ्रेंड, हमें क्या करना है, इस टाइप की सीट लेनी है और ये सीट आपको जो इलेक्ट्रॉनिक प्रोजेक्ट की दुकान वगैरह होती है वहाँ पे आपको बड़े आराम से मिल जाएगी। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस टाइप की जो सीट होती है इसका डिज़ाइन हम ड्राइवर सर्किट के हिसाब से काट लेंगे। जैसे कि मेरे पास ये led bulb का पुराना ड्राइवर सर्किट है, इसके हिसाब से इसको रख के और मार्कर से निशान लगा के इसको हम काट लेंगे। तो मैं यहाँ पे फटाफट इसको कट कर लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से मैंने इस पीसीबी को कट कर लिया है। अब इस पीसीबी के अंदर देखिए क्या होता है, एक बार मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा दूं। तो एक साइड अगर आप देखोगे तो एक साइड आपको इसमें कॉपर की लेयर चढ़ी मिलेगी। ये देखिए आपको कॉपर की बिंदी सी दिखाई दे रही है और दूसरी साइड ये बिल्कुल प्लेन होता है, इस साइड आपको कोई भी लेयर नहीं दिखाई देगी। तो हमें इसी साइड से कंपोनेंट्स को इसके अंदर डालना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक पीएफ कैपेसिटर का यूज करने वाले हैं और ये जो पीएफ कैपेसिटर है इसका नंबर आप देख सकते हो 105 जे 400 वोल्टेज का ये हमारा पीएफ कैपेसिटर है। तो इसको हमें क्या करना है, इस तरीके से लेना है और यहाँ पे देखिए एक इसको हम यहाँ पे होल में डालेंगे, इस होल में मैंने डाला और दूसरे को हम इस तरीके से डाल देंगे। इसको बराबर से हमें डालना है। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे हमने पीएफ कैपेसिटर को डाल दिया। इसको इस होल के अंदर डालना था, ये देखिए इसको यहाँ से निकाल के इसके अंदर डाल देते हैं। ये मैंने बराबर से पीएफ कैपेसिटर को डाल दिया। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, ये जो हमारा पीएफ कैपेसिटर है इसके साथ में हमें एक रेजिस्टेंस यूज करना है। तो यहाँ पे मेरे पास एक रेजिस्टेंस है और ये जो रेजिस्टेंस है 470 किलो ओम्स का रेजिस्टेंस है, क्वार्टर वाट का। इसका यूज हम किस लिए कर रहे हैं, ताकि ये जो पीएफ कैपेसिटर है इसके अंदर जब हम एसी सप्लाई देते हैं तो ये चार्ज होता है। तो ये चार्ज होने के बाद अगर हम इसको यूज ना करें तो इसके अंदर करंट स्टोर रहता है। तो इस करंट को शॉर्ट करने के लिए हम इस रेजिस्टेंस का यूज कर रहे हैं। तो रेजिस्टेंस के अंदर इसके अंदर कोई प्लस माइनस नहीं होता, तो इसको भी हम किसी साइड से भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे इसके साथ में ही हम इसको लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से इसको मैंने यहाँ पे लगाया और इसको हम इसके साथ में ऐसे डाल देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके से मैंने रेजिस्टेंस को भी लगा लिया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, हम एक फ्यूजो रेजिस्टेंस लेंगे और ये जो रेजिस्टेंस है ये हमारा एक वाट का है और ये हमारा अड़सठ ओम्स का है। तो यहाँ पे हम इसका भी यूज करेंगे। तो इसको हम कहाँ पे लगाएंगे, इसको हम देखिए यहाँ पे लगाएंगे। इस तरीके से इसको लगाना है। इस साइड में एक वायर को हम यहाँ पे डालेंगे और दूसरी वायर को हम यहाँ पे डाल देंगे। ये देखिए इसके पास में ही हमें वायर को डालना है इस तरीके से। ये मैंने यहाँ पे इसको भी डाल दिया, ठीक है।
ये हमारा हो गया। अब उसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, उसके बाद हमें लेने हैं चार डायोड। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, एक चार डायोड का हम यूज कर रहे हैं और इस डायोड का जो नंबर है वो है I N चार हज़ार सात। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इन चार डायोड का ब्रिज रेक्टिफायर बनाना नहीं है, इसके अंदर डाल के हमें उस हिसाब से ब्रिज रेक्टिफायर के हिसाब से इसको बनाना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम लेंगे, एक डायोड को हमें लेना है तो इसको हम इस तरीके से इसके अंदर लगा के ब्रिज रेक्टिफायर बना देंगे। तो मैं फटाफट इसके अंदर डाल लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए ब्रिज रेक्टिफायर के हिसाब से मैंने यहाँ पे डायोड को भी लगा दिया है और ब्रिज रेक्टिफायर कैसे बनाया जाता है इसके बारे में मैंने कई वीडियो के अंदर बताया है, इसलिए मैंने इस वीडियो के अंदर आपको नहीं बताया। अब इसके अंदर देखिए फ्रेंड ये कंपोनेंट्स हमने ऐड कर दिए। अब इसके साथ में हमें एक कैपेसिटर भी लगाना है और ये जो कैपेसिटर है यहाँ पे आप देख सकते हो, ये कैपेसिटर हमारा 4.7 UF 400 वोल्टेज का ये कैपेसिटर है। तो इसके अंदर हमारा प्लस माइनस होता है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे माइनस का सिंबल है, तो ये माइनस वाली लेग है और ये प्लस वाली लेग है। तो इसको हमें लगाना है। ये जो डायोड है इसके अंदर हमारा प्लस माइनस बनेगा, आपको पता ही होगा ब्रिज रेक्टिफायर के अंदर। तो इसके अंदर थोड़ा सा मैं आपको जूम करके दिखा भी दूँ। इस तरीके से जब हम इसको जूम करेंगे तो यहाँ पे ये जो डायोड का सिल्वर पट्टी यहाँ पे है और एक डायोड का ये ब्लैक साइड है, तो यहाँ पे तो हमारी एसी लाइन मिलेगी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक डायोड का ये ब्लैक साइड है और दूसरे डायोड का ये ब्लैक साइड है। तो ब्लैक ब्लैक साइड में हमें क्या मिलेगा, यहाँ पे मिलेगी हमें माइनस सप्लाई, और जहाँ पे दोनों डायोड की सिल्वर वाली साइड मिलेगी, यहाँ पे देखिए ये भी सिल्वर है और ये भी सिल्वर है, तो यहाँ पे मिलेगी हमें प्लस सप्लाई। और यहाँ पे देखिए एक यहाँ पे सिल्वर है एक ब्लैक है, तो यहाँ पे भी एसी सप्लाई मिलेगी, क्योंकि एसी के अंदर तो प्लस माइनस होता नहीं, तो एक एसी की वायर हमारी यहाँ पे और एक एसी की वायर यहाँ से यहाँ पे आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सिल्वर वाली साइड में तो हमें मिलेगी प्लस सप्लाई। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा कैपेसिटर है, कैपेसिटर की देखिए ये जो प्लस वाली लेग है, एक कैपेसिटर की प्लस वाली लेग है, ये इसके साथ में हम लगाएंगे और इसको हम इसके साथ में लगा देंगे, ठीक है। तो इसको हम इसके साथ में हमें लगाना है, तो मैं फटाफट इसको भी लगा लेता हूँ। यहाँ पे मैंने सारे कंपोनेंट्स को लगा लिया है। तो यहाँ पे अभी इसके अंदर हमें सोल्डरिंग करनी है, तो मैं फटाफट यहाँ पे सोल्डरिंग कर लेता हूँ। देखिए फ्रेंड कुछ इस तरीके से मैंने सारे कंपोनेंट्स को यहाँ पे जोड़ लिया है। अब उसके बाद में हमें लास्ट में इसके अंदर एमओबी को लगाना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड मेरे पास ये एमओबी है और इसका नंबर भी मैं आपको दिखा दूँ, तो सेवन डी पाँच सौ ग्यारह के। तो यहाँ पे इस एमओबी का हम यूज़ करेंगे। अब इस एमओबी के अंदर भी हमारा कोई भी प्लस माइनस नहीं होता, तो इसको किसी भी साइड से लगा सकते हैं। तो इसको हम कहाँ पे लगाएंगे, यहाँ पे लगाएंगे। देखिए इस तरीके से हमें इसको लगाना है और इसको भी लगाने के बाद यहाँ पे हमें सोल्डिंग कर देनी है। एक को इसके साथ में जोड़ देना है, दूसरी को इसके साथ में जोड़ना है। तो मैं यहाँ पे फटाफट सोल्डिंग कर लेता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे मैंने एमओबी को भी लगा लिया है। तो यहाँ पे ये हमारा rc driver बन के कंप्लीट हो गया है। अब इसके अंदर सिर्फ हमें वायर जोड़नी है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड इस टाइप का ये मेरे पास नौ वाट का M C P C B panel है led bulb का, इसको हमें जलाने के लिए यूज करना है। इस टाइप के जो पैनल होते हैं इसको भी आप यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे इसको जलाने के लिए देखिए इसके अंदर से हमें एक तरफ प्लस माइनस की वायर निकालनी है और एक तरफ हमारी एसी की वायर जाएगी। तो यहाँ पे जैसे कि ये कैपेसिटर है, ये माइनस का है, तो माइनस वाली जो कैपेसिटर की लेग है वो हमारी यहाँ आ रही है। तो यहाँ पे माइनस सप्लाई है और कैपेसिटर की जो दूसरी लेग है यहाँ पे आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे हमें प्लस मिलेगा। तो यहाँ से हम प्लस माइनस की वायर को जोड़ेंगे और ये जो दो पॉइंट है यहाँ पे हमारी एसी सप्लाई आएगी। तो इसके अंदर तो प्लस माइनस का कोई चक्कर नहीं होता। तो हम यहाँ पे टोटल चार वायर को निकाल लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे वायर को जोड़ लिया है। तो ये जो दो वायर है ये हमारी मेन सप्लाई की है और यहाँ पे ये जो दो ब्लैक वायर है ये जाएगी हमारे पैनल के ऊपर। तो यहाँ पे हम led bulb का नाइन वाट का एमसीपीसी पैनल यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पे इसके अंदर से हम इस वायर को निकाल के इसके अंदर वायर को हम जोड़ लेते हैं। तो इसके अंदर भी सिंबल बना हुआ है, ये माइनस का है, ये प्लस का है। तो मैं फटाफट यहाँ पे वायर को जोड़ लेता हूँ। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने एलईडी पैनल की भी वायर को जोड़ लिया है। तो यहाँ पे हमारे सर्किट के कनेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं। तो चलिए अब इसको हम चेक करते हैं कि भाई ये पैनल हमारा काम करेगा कि नहीं करेगा। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड, ये मेरा मेन एक्सटेंशन बोर्ड है। तो यहाँ पे देखिए अब इसको हम यहाँ से सप्लाई देंगे। मैंने प्लग को लगा दिया है और यहाँ से मैं बटन को ऑन कर रहा हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने बटन को ऑन करा तो आप देख सकते हो कि हमारा एमसीपीसी पैनल बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। वीडियो के अंदर आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये लाइट ऐसे झिलमिल सी कर रही है, बट ऐसा नहीं है, क्योंकि ये जो वीडियो रिकॉर्ड हो रही है वो मोबाइल कैमरे से रिकॉर्ड हो रही है, इसलिए आपको ऐसा लग रहा होगा, बट ये बिल्कुल सही तरीके से चल रही है, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस तरीके से फ्रेंड, मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास इस टाइप का कोई भी led bulb है और उसका ड्राइवर सर्किट ख़राब हो जाता है तो आप इस तरीके से घर पे ही अपना rc driver बना सकते हो और इस टाइप के rc driver को बना के अपने किसी भी led bulb के अंदर यूज कर सकते हो। ये मैंने आपको फिट करके नहीं दिखाया क्योंकि फिट तो आप कर ही लोगे, बिल्कुल आसान है, मैंने कई वीडियो के अंदर बताया है, नहीं तो वीडियो लंबी हो जाती। तो इस तरीके से आपको rc driver बनाना है और अपने led bulb के अंदर यूज करना है। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।